करां के रहा है आपकी तंपूरा से लेली से जब आई थे क्या वबन जोरी थी आप मेरा बीपी आई था और चेक कराया तो बताया कि किन्या हो अच्छा और च्रिया पर कराया था तो मेरा 31 तक अच्छा अब तीन महीने बाद अभी रिपोट हैं तो उसको बढ़के 34 पॉंट स सब्सक्राइब कराया था तो यह अपने आप गए थे हां से कराने फिजिकली बेटल लगए सब्सक्राइब की रिपोर्ट है जिना स्कान दीपी चौदा जूल दोजा रठारा रहा है तर्टी वन के आसपास है इसके अंदरन का जी एफार लेफ्ट किनी का फोटीन है और र माहिन है लेफ्ट किड्नी आपिर्स रिलेक्टेबली श्मालर री तेट्नी आपिर्स परेंटली इस फीर्स अंदर स्मॉल है स्मॉलर देन था चूल सइस सब्सक्राइब करा है निस सब्सक्राइब करा है इसके अंदर इनका जो जी एफर होगा 34.2 के आजपास हो गया कि कि उदी का जी एफ एकक वूच्च एफ जाएब करेंस दोनों किड्म नॉर्मल इंसाइज बाय देटरल किड्नि पियर नॉर्मल इनशाइज और अगरं यही अपिछले तीन में जीखेंगे तो लेफ्ति कि अपियर स्मावलाइन साइं राइट की में आपियर इंप्ञाल साइज डोनों किकनी का साइज पिछले टेस्ट के अंदर ग्लोम है डॉमार्फबर कांप्रोइस थाском प्रमाइस था तीन मہने चांदर द्र जी-फै वार में इंप्रोमände में किडिनी दो के यम्परूव करी वह प्रूंद के इंप्रूव करें बलकि इनका किडिनी का साइस था टा वो भी नॉर्मल की रेंज में आगए कि तो तो आज एक और चीद से कहाई का जहां तक सवाल है वह उसकता और यह रिपोर्ट का धार पर हो सकता इंपने आप है अपने आप से कर आए अपने आप से आगे कर आए और अपने अंदर शुट कर और इंसे हमें आई दोनों के अंतर जाए जाता है कि यह प्रोग्रेसिब सब्सक्राइब नहीं बताते हैं कि इसका इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है या नहीं तो इनको उन्हें बता दिया कि यह प्रॉब्लम बढ़ती जली जाएगी जितना सकते हो चला उसके बाद फिर डालेसिस अंज ट्रांस्प्लांट है तो यह बिल्कुल स्पाइश्ट टेड्नी रोगी की कहान ही है कि डालेसिस होगा और फिर ट्रांस्प्लांट होगा जब तर चल सकता चला लोगा लेकिन इसको रोक नहीं सकते तो क्या सकते हैं सकते हैं अगर तो यह रिपोर्ट्स जो हैं वो क्या बता रही है रिपोर्ट्स बता रहीं कि जी आफार इंप्रूफ और कि आप प्रेंद्नी का शाइज हुआ कर दिया कि के लिए है जापे कई